राम राम जी आप सबको, आपका अपने चैनल पर स्वागत है। आज देखो आपको मैं ये दो रंग का डिज़ाइन बना के दिखाऊंगी। एक डिज़ाइन ये चार फंदे का बनेगा और आठ सिलाई का बनेगा। अगर आपने दो का बनाना दो का बना लो, अगर आपने तीन का बनाना तीन का बना लो, चार का पाँच का, कितने रंग लगा लो इसमें। बॉर्डर कोई भी बना लो, डिज़ाइन वाला बनाओ या कोई सिंपल बनाओ। जो पहली सिलाई में बनाया पहली सिलाई तो बना के दिखाऊंगी मैं। एक धागे की चार चार सिलाई उतरेंगी। बॉर्डर बना के हमने क्रीम का पिंक धागे की चार सिलाई उतार लेंगे। अगर आपने ये बदल के बनाना थोड़ा हा, यहाँ जो पिंक धागे की उतार रखी है इस जगह आपने क्रीम की उतारनी है चार सिलाई, आप क्रीम की उतार सकते हो। तो बदल के बनाना चाहो तो बनेगी आठ सिलाई इसी तरह। ये चार सिलाई मैं पिंक की बना रही हूँ, आप इस जगह क्रीम की उतार लो। और जो ये ऊपर बना रखी है और ये बना रखी है ये लाइनिंग है यूँ, इसको आप पिंक की बना लो, आपकी मर्जी है। पहली सिलाई में हम सारे फंदे सीधे बना लेंगे यूँ। पहली सिलाई है ये, सीधी सिलाई है, बिल्कुल आसान design है। सारी सिलाई सीधी सीधी उतरेंगी, सीधा उल्टा बना रखा है बस। और एक धागा चलेगा, चार सिलाई एक धागे की उतरेंगी, चार सिलाई एक धागे की उतरेंगी। पहली सिलाई हमने सीधी उतार ली। अब आगे दूसरी सिलाई उल्टी सिलाई। अब दूसरी सिलाई में भी सारे फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। सीधा उल्टा ही हो गया। सीधा उल्टा कोई भी design है जल्दी बना है, और एक धागा चला है जो से design में वो भी बहुत जल्दी बना है। अगर आपने ज़्यादा गैप देना है इन डिजाइना में तो आप ज़्यादा भी दे सको, इसको छोटा बड़ा भी कर सको हो आप। दूर दूर बनाना है थोड़ा, हाँ दूर दूर बना लो, वो भी अच्छा लगेगा बना हुआ। अब ये दो सिलाई उतार दी। अब आ गई तीसरी सिलाई, और ये धागा इस तरह लेकर जावेंगे साथ साथ, ये यूँ दबा के, ये देखो इसके नीचे दब गया, ये ये वाला नीचे रह गया और ये ऊपर ले आए। और अब बनाएंगे तो देखो दब गया ये। अब तीसरी सिलाई में भी सारे फंदे हमने सीधे बनाने हैं। उतार लो ये सिलाई, फिर दिखाऊंगी। अब चौथी सिलाई आ गई, उल्टी सिलाई आ गई, ये सिलाई भी उल्टी उतरेगी, सारे फंदे उल्टे बनाने हैं। उतार लूँ मैं ये चौथी उल्टी, फिर दिखाऊंगी। अब ये चार सिलाई उतार दी पिंक धागे की। अब हमने चार सिलाई क्रीम धागे की उतारनी है।
अब देखो किस तरह उतारना है। एक फंदा ये सीधा बना दिया, आगे फिर design का है ये फंदा, एक फंदा सीधा बना दिया, ये कोने वाला छोड़कर एक सीधा। अब जो ये तीन फंदे हैं इनका design बनाना हमने, इन तीन फंदे का। एक बनाना है, एक सीधा बना दिया कोने वाला। अब इन तीन का design बनाना है। तो देखो जो ये तीन फंदे हैं सबसे नीचे, यहाँ यहाँ सबसे नीचे जहाँ से हमने पिंक धागा शुरू करा था, यहाँ सबसे नीचे यूँ करके एक लंबा फंदा निकाल लेंगे। थोड़ा सा ना खींचना ये, ना ज़्यादा ढीला छोड़ना, ठीक ठीक रखना है। फिर ये तीनों फंदे हम ऐसे उतार लेंगे, बनाने नहीं हमने ये। अब ये धागा यूँ पकड़ के इन तीनों के ऊपर को उतार दिया, देखो इस तरह बन गया ये। फिर आगे एक फंदा, ये एक design हो गया, एक कोने वाला क्रीम बना दिया, फिर तीन फंदे का ये design बना दिया, फिर अगला design एक फंदा ये हमने बना दिया इस तरह, फिर तीन फंदे का, ये तीन फंदे हैं सबसे नीचे यहाँ इस होल में से यूँ एक लंबा फंदा निकाल लेंगे, निकाल लिया ये। फिर ये तीनों फंदे हमने यूँ स्लिप करने हैं। फिर ये धागा उठा के इनके ऊपर को उतार दिया। और जो ये धागा हमारा देखो पीछे है, तो ये इस तरह सिलाई करके यूँ करके बनाना है, ये नहीं यूँ करके बनाओगे तो सिकुड़ा हुआ design बनेगा। इस तरह करके खुला खुला रख के फिर आगे एक फंदा बना दिया ये, फिर तीन फंदे का फिर design डालना है। सबसे नीचे वाले होल में ऐसे जाके एक लंबा फंदा निकाल लिया, फिर ये तीनों फंदे उतार लिए, फिर ये फंदा ऐसे उठा के धागा ऊपर को उतार दिया, फिर आगे एक फंदा बना लिया। ये चार फंदे का design है, यही चार फंदे हम बार बार बना रहे हैं। ये कोने वाले एक बना दिया, तीन का design है ये, इनका यही चार चार बना रहे हैं आगे। फिर देखो ये तीन फंदे हैं, इनके बीच वाला फंदा उसके सबसे नीचे जाके फिर ये तीन फंदे उतार लेंगे, फिर तीनों फंदों के ऊपर को ये धागा ऐसे उतार देंगे, फिर एक फंदा सीधा, फिर तीन फंदे के बीच वाले फंदे के नीचे से धागा निकाल लिया और तीन फंदे ये उतार लिए, फिर ये धागा ऊपर को पलट दिया इनके, फिर एक फंदा सीधा बना दिया, फिर तीन फंदे का फिर design डाल देंगे।
अब ये क्रीम धागे की पहली सिलाई है और डिजाइन की पांचवी सिलाई है। चार पिंक की थी, अब एक क्रीम की होगी, पांचवी सिलाई है। फिर तीन, एक फंदा बना लिया, फिर तीन फंदे के बीच वाले फंदे के नीचे से एक लंबा फंदा निकाल लेंगे और ये तीनों फंदे ऐसे उतार लेंगे और ये उठाकर ऊपर को उतार दिया, फिर एक फंदा ये बना दिया। अब इस कोने पे हमारे दो फंदे बच रहे हैं। अगर दो बच रहे हैं, एक रखना चाहो तो एक कम कर लो आप, वो आपकी मर्जी है। इस तरफ दो बच गए मेरे, तो मैंने कम नहीं कर रखा, आपने कम करना तो कम कर लो आप। अब इस तरह हो गया ये। अब आ गई छठी सिलाई, उल्टी सिलाई। अब छठी सिलाई में हमने जो ये तीन पिंक हैं, अब क्रीम तीन बनाने हमने, एक इस तरफ तो मिला लेंगे, एक इस तरफ तो मिला लेंगे। जो तीन पिंक है उनका बीच वाला पिंक रखना है, एक इस तरफ का क्रीम बना दिया, एक इस तरफ का क्रीम बना दिया। अब तीन क्रीम आएंगे इस सिलाई में और एक पिंक आएगा। अब ये तीन आगे पिंक, ये हमने क्रीम बना दिया, ये बीच वाला स्लिप कर लिया, फिर ये क्रीम बना दिया, ये क्रीम वाला भी क्रीम बना दिया और एक फंदा ये क्रीम हो गया। अब देखो तीन क्रीम एक पिंक, तीन क्रीम एक पिंक, पूरी सिलाई इस तरह उतरेगी। ये छठी सिलाई है ये। अब तीन पिंक आ गए, एक तीन क्रीम आ गए, सॉरी एक पिंक आ गया, ये स्लिप कर लिया, फिर तीन क्रीम एक पिंक, फिर तीन क्रीम एक पिंक, फिर ये वाला क्रीम और ये भी क्रीम और ये एक फंदा ये क्रीम एक पिंक, फिर तीन फंदे आ गए हमारे क्रीम एक पिंक। अब कोने पे आ गए दो फंदे हमारे क्रीम। अब आ गई, देखो कितना सुंदर लग रहा है। अब छह सिलाई होगी। अब आ गई सातवीं सिलाई। अब सातवीं सिलाई में हमने सारे फंदे क्रीम बनाने हैं। जो पिंक स्लिप कर रखा है वो भी क्रीम बनाना है। देखो इस तरह बनेगा। अब ये सारे फंदे बना लूँ, सातवीं सिलाई है ये, फिर दिखाऊंगी आगे, यहाँ तक बना लूँ। अब ये सात सिलाई होगी। अब आ गई आठवीं सिलाई, उल्टी सिलाई। देखो उल्टी साइड तक कितना अच्छा लग रहा है ये डिजाइन। अब आठवीं सिलाई में सारे फंदे हमने उल्टे बनाने हैं। अब ये चार सिलाई क्रीम की होगी और चार सिलाई पिंक की होगी। यही आठ आठ सिलाई हमने बार बार बनानी है तो बहुत सुंदर design बनेगा। और देखो एक धागा चलने में बने भी जल्दी का ये design. ऊन बस थोड़ी बहुत ज़्यादा लगेगी, ये धागा नीचे से ऊपर लेकर आ रहे हैं, कोई ज़्यादा नहीं लगेगी इतनी, अब भाई बहुत सारी लग रही है।
बना हुआ भी बहुत सुंदर लगेगा design ये। देखो अब ये आठ सिलाई होगी, अब यही आठ आठ सिलाई हमने बनानी है आगे पूरी कोटी में। देखो कितनी सुंदर लग रही है। पहली सिलाई तो फिर शुरू कर लेंगे।